योग दिवस पर सागर में चिकित्स को द्वारा किया गया सामोहे की योग का आयजन बताए गए योग करने के फाइदे सागर में अंतर रास्टिय योग दिवस के उसर पर मकरोनिया इस्थेत पद्माकर नगर में हड़ी रोग विशेशट डॉक्टर जी एस चौबे तथा नगर के चिकित्स पो द्वारा सामोहे की योग का आयजन किया गया जहां बड़ी संख्या में लोग योग करने के लिए पहुँचे इवं योग किया वही डॉक्टर चौबे ने लोगों को बीमारियों से बचने के लिए योग के फाइदे भी बताए मीडिया से बात करते हुए डॉक्टर स्नेहल चौबे ने बताया कि हर व्यक्ति को सूर्य नमस्कार रोज करना चाहिए इससे सरीर में होने वाले दर्द वा अन्य वीमारियों से छुटकारा मिलता है डॉक्टर सब क्या कारीकरम रहा और कितने लोग आज समलित रहे ये कारीकरम आज योग दिवस का था आज एक किस जुन है पूरे विश्व भर में आज ये योग दिवस मनाया जा रहा है और ये इस कारीकरम में सामिल हुए सागर हॉस्पिटल और हमारे प्रद्मा करनगर के जो लगरवासी हैं वह लोग सब सम्मिले थी और उन्हें बड़े मनवयोग से योग एक घंटे का कारेकरम उन्होंने अटेंड किया और काफी अच्छा लगा सब तरह की बैयायाम हुए और काफी उन्होंने अच्छा मैसूच किया उसके बाद देना चाहेंगे जडी आपको कि निकाया को दे रखना है आपको सरीर को क्वस्त रखना है आप मानशिक रोगोंसे दूर रहना चाए तनाव mayonnaise मुक्त रहना चाहे तो तो सुबह अच्छे बातावरण में सुबह एक घंटे का यदि योग कर लेते हैं तो ये मान के चलिए कि आपका दिन भर पूरा प्रसन्य चित नकलेगा करीबन इस कारेक्रम में 20-22 लोग शामिल हुए हैं और ये कारेक्रम बहुत ही अच्छा माडम में बहुत बहुत जो अपने शरीर के लिए आवश्यक है जो बेली रूटीन में हमें तकलीफे होती हैं गर्दन से हाथ से रिलेकेडिया फिर जिसको हम क्याते हैं कि मात्र एक घंटे की बात होती है और इससे हमें वाकई में प्रसन्यचित्व हैसा ऐसा कौनसा आसन है जो व्यक्ती को डेली करना चाहिए दरो अबसे उसमें पूरे शरीर का अपने बाल से लेके तो कहते हैं कि नाखून टक का व्यायाम होता है जिसमें पूरे शरीर में जो जक्त का प्रभाव होता है वो बहुत अच्छे से फ्लो होता है तो सुर्य नमस्काल यह सबसे बेस्ट है बात करने के लिए धन्नवाद फिलाग की खबर में इतना ही आगे खबर जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बैल आइकॉन प्रेस करना बिल्कुल न भूले